नमस्कार, BYJU'S IAS Hindi में आपका स्वागत है। प्रस्तुत है दैनिक क्विज। पहला प्रश्न आपके समक्ष है, लोकपाल के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। लोकपाल का प्रशासनिक व्यय भारत की संचित निधि पर भारित होगा। अध्यक्ष का वेतन भत्ता भारत के मुख्य न्यायाधीश के समान ही होगा। शिकायत दर्ज करने के लिए सात साल की सीमा अवधि है। यह किसी भी लोक सेवक के खिलाफ भ्रष्टाचार के किसी भी मामले में स्वतः संज्ञान लेकर जांच शुरू कर सकता है और बेनामी शिकायतों को स्वीकार किया जा सकता है। आपको बताना है उपर्युक्त कथनों में से कौन सा से सही है हैं केवल एक और दो, केवल एक दो और तीन, केवल दो तीन चार और पाँच, कि एक दो तीन चार और पाँच। जब हम बात करते हैं लोकपाल की, तो लोकपाल के संदर्भ में आपको ये जानना है कि यह भारत में सार्वजनिक पदाधिकारियों, सिविल सेवकों के खिलाफ संबंधित मामलों के संदर्भ में भ्रष्टाचार के आरोपों की जांच किए जाने के लिए 2013 में स्थापित किया गया एक वैधानिक निकाय है, जिसे लोकपाल और लोकायुक्त अधिनियम 2013 के माध्यम से बनाया गया था। इसकी कुछ महत्वपूर्ण विशेषताएं हैं जो आपको याद रखनी चाहिए, जैसे कि इसमें शिकायत दर्ज करने के लिए सात साल की सीमा अवधि को तय किया गया है, यानी आप सात साल से पुरानी शिकायत इसमें नहीं कर सकते हैं। साथ ही साथ यह किसी भी लोक सेवक के खिलाफ भ्रष्टाचार के किसी भी मामले में स्वतः संज्ञान के आधार पर जांच शुरू नहीं करता है, जिसमें शिकायत मिलने के बाद ही जांच शुरू की जाती है, यानी चौथा कथन हमारा सही नहीं है। साथ ही साथ यह बेनामी शिकायतों को भी स्वीकार नहीं करता है, इस आधार पर पांचवा कथन भी हमारा गलत होगा। हालांकि लोकपाल का प्रशासनिक व्यय भारत की संचित निधि पर भारित होता है और इसके अध्यक्ष का वेतन भत्ता भारत के मुख्य न्यायाधीश के समान ही होता है। इस आधार पर पहला, दूसरा और तीसरा कथन हमारा सही है और हमारा सही उत्तर हो जाएगा बी, केवल एक, दो और तीन। यदि हम लोकपाल की संरचना के संदर्भ में कुछ अन्य विशेषताओं की बात करें तो यह एक बहुसदस्यीय निकाय है जिसमें एक अध्यक्ष और साथ ही अधिकतम आठ सदस्य होते हैं। इसमें लोकपाल के अध्यक्ष या तो भारत के पूर्व मुख्य न्यायाधीश या सर्वोच्च न्यायालय के पूर्व न्यायाधीश होते हैं। इसमें ऐसे व्यक्ति भी लोकपाल के अध्यक्ष बन सकते हैं जो त्रुटिहीन सत्यनिष्ठा और उत्कृष्ट क्षमता से युक्त हों और जिनका भ्रष्टाचार विरोधी नीति में न्यूनतम 25 वर्षों का विशेष ज्ञान हो। इसके अलावा जो अधिकतम आठ सदस्य होते हैं उनमें आधे न्यायिक सदस्य होते हैं और न्यूनतम 50% का अनुसूचित जाति, जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, अल्पसंख्यक और महिलाओं से संबंधित होना चाहिए। इनका कार्यकाल पांच वर्ष या सत्तर वर्ष की आयु तक होता है और इनकी नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा एक चयन समिति की सिफारिश पर की जाती है, जिसमें प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में लोकसभा अध्यक्ष, लोकसभा विपक्ष के नेता, भारत के मुख्य न्यायाधीश या उनके द्वारा नामित एक न्यायाधीश के साथ ही एक प्रख्यात न्यायविद को भी शामिल किया जाता है। आज के द हिंदू अखबार में लोकपाल से संबंधित एक खबर प्रकाशित हुई है, जिसके चलते ये काफी महत्वपूर्ण हो जाता है। अगला प्रश्न आपके समक्ष है, टीपू सुल्तान के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा से सही है, हैं? उन्होंने डिंडीगुल में हथियारों की फैक्ट्री स्थापित करने के लिए फ्रांसीसियों की मदद ली। टीपू द्वारा लड़ा गया तीसरा आंग्ल मैसूर युद्ध मद्रास की संधि के साथ समाप्त हुआ। विकल्प है केवल एक, केवल दो, दोनों कि इनमें से कोई भी नहीं। भारतीय इतिहास के संदर्भ में टीपू सुल्तान और हैदर अली भारत में 18वीं शताब्दी में दक्षिण भारत के मैसूर राज्य के प्रमुख शासक के रूप में गिने जाते हैं, जिन्होंने तत्कालीन ईस्ट इंडिया कंपनी के खिलाफ चार युद्धों के माध्यम से कड़ी प्रतिक्रिया व्यक्त की थी। इसमें हैदर अली और टीपू सुल्तान दोनों के ही द्वारा सत्रह सौ सड़सठ से निन्यानवे की अवधि में कुल चार आंग्ल मैसूर युद्धों को लड़ा गया था, जिसमें पहला युद्ध मद्रास संधि के रूप में समाप्त हुआ था, दूसरा युद्ध मैंगलोर की संधि के रूप में समाप्त हुआ था, तीसरा युद्ध श्रीरंगपत्तनम की संधि के रूप में समाप्त हुआ था और अंतिम युद्ध में टीपू सुल्तान की मृत्यु के साथ ही यह जंग समाप्त हो गई थी। हैदर अली और टीपू सुल्तान दोनों के ही द्वारा अंग्रेजों के विरुद्ध फ्रांसीसियों की मदद ली गई, लेकिन टीपू सुल्तान के विपरीत हैदर अली ने डिंडीगुल में हथियारों की फैक्ट्री स्थापित करने के लिए फ्रांसीसियों की मदद ली थी। इसके अलावा हमें यह भी जानना चाहिए कि जो दूसरा आंग्ल मैसूर युद्ध देखा गया था 1780 से सत्रह सौ चौरासी की अवधि में, इसके बीच में ही हैदर अली की मृत्यु हो जाती है और उसके बाद टीपू सुल्तान द्वारा युद्ध को जारी रखा गया, जो अंत में मैंगलोर की संधि के रूप में समाप्त हुआ था। हालांकि जो तीसरा युद्ध लड़ा गया था 1790 से सत्रह सौ बानवे की अवधि में, उसमें टीपू सुल्तान को भारी क्षेत्रीय हानि उठानी पड़ी थी और इसका अंत श्रीरंगपट्टनम की संधि के रूप में हुआ था। इस रूप में देखें तो पहला और दूसरा दोनों ही विकल्प सही नहीं हैं और हमारा उत्तर हो जाएगा डी, इनमें से कोई भी नहीं। आज के इंडियन एक्सप्रेस में टीपू से संबंधित एक वाद विवाद प्रकाशित हुआ है, जिसके चलते टीपू सुल्तान काफी महत्वपूर्ण हो जाते हैं। अगला प्रश्न आपके समक्ष है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा से सही है, है? ग्रेट बैरियर रीफ दुनिया की सबसे बड़ी प्रवाल भित्ति प्रणाली है जो कारपेंटारिया की खाड़ी में स्थित है। ऑस्ट्रेलिया दुनिया का सबसे बड़ा प्रवाल भित्तियों वाला देश है। आपका विकल्प है केवल एक, केवल दो, दोनों कि इनमें से कोई भी नहीं। ग्रेट बैरियर रीफ को आप इस मानचित्र में देख सकते हैं जो ऑस्ट्रेलिया की क्वींसलैंड के तट पर कोरल सागर में अवस्थित है और इस रूप में यह ऑस्ट्रेलिया के उत्तर पूर्वी तट पर अवस्थित एक महत्वपूर्ण प्रवाल भित्तियों की श्रृंखला है। यह दुनिया का सबसे व्यापक और शानदार प्रवाल भित्ति पारिस्थितिकी तंत्र है जो 2900 से अधिक व्यक्तिगत भित्तियों और 900 द्वीपों से बना है। अगर हम बात करें गल्फ ऑफ कारपेंटारिया की, तो यह ऑस्ट्रेलिया के उत्तरी क्षेत्र में अवस्थित है और इस रूप में ग्रेट बैरियर रीफ कोरल सागर में अवस्थित एक महत्वपूर्ण रीफ है। इस आधार पर हम पहले विकल्प को गलत साबित कर सकते हैं। जब हम बात करते हैं दूसरे विकल्प की, तो ऑस्ट्रेलिया दुनिया का सबसे बड़ा प्रवाल भित्तियों वाला देश नहीं है, अपितु इंडोनेशिया का स्थान इसके रूप में महत्वपूर्ण है, जिसमें दुनिया की लगभग 17% प्रवाल भित्तियों का क्षेत्र पाया जाता है। और इस आधार पर दोनों ही हमारे विकल्प गलत हो जाएंगे और हमारा उत्तर हो जाएगा डी, इनमें से कोई भी नहीं। आज के द हिंदू अखबार में इससे संबंधित खबर प्रकाशित हुई है, जिसमें ऑस्ट्रेलिया द्वारा चाइना पर यह आरोप लगाया गया है कि ग्रेट बैरियर रीफ को यूनेस्को की खतरे में निहित विश्व विरासत स्थल की सूची में डाला जाने का निर्णय किया जा रहा है, वह चीन के दबाव में किया जा रहा है और वो इसलिए किया जा रहा है कि चीन और ऑस्ट्रेलिया दोनों के ही बीच विभिन्न मुद्दों को लेकर विवाद की स्थिति है। अगला प्रश्न आपके समक्ष है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन मून वॉबल का सर्वोत्तम वर्णन करता है? यह सौर मंडल के सबसे बड़े चंद्रमा पर एक गहन भूवैज्ञानिक गतिविधि है। जब एक महीने के भीतर दो पूर्णिमा होती हैं तो दूसरी पूर्णिमा को मून वॉबल कहा जाता है। यह चंद्रमा की कक्षा में एक चक्रीय बदलाव है जो प्रत्येक 18.6 साल में होता है। उपर्युक्त में से कोई भी नहीं। तो जब हम बात करते हैं मून वॉबल, जिसे सामान्य रूप में चंद्रमा का हिलना डुलना भी कहा जाता है, वह कुछ और नहीं बल्कि चंद्रमा की कक्षा में नियमित रूप से घूमना है, जिसे पहली बार 1728 में प्रलेखित किया गया था और इसको पूरा किए जाने में 18.6 साल लगते हैं। और इस रूप में हमारा उत्तर हो जाएगा सी, यह चंद्रमा की कक्षा में एक चक्रीय बदलाव है जो प्रत्येक 18.6 साल में होता है। आज के इंडियन एक्सप्रेस में इससे संबंधित खबर प्रकाशित हुई है, जिसमें मून वॉबल के संदर्भ में नासा का एक नवीन अध्ययन प्रकाशित हुआ है और इसके माध्यम से यह आशंका व्यक्त की जा रही है कि चंद्रमा के पृथ्वी के और नजदीक आने की स्थिति में जो गुरुत्वाकर्षण बल का प्रभाव देखा जाएगा वह पृथ्वी के तटीय क्षेत्रों में उच्च ज्वार को ला सकता है, जो और भी गंभीर गतिविधियों को आगे बढ़ा सकता है। अब हम UPSC के पास्ट ईयर के क्वेश्चन को देख लेते हैं। भारत के संविधान के निर्माताओं का मत निम्नलिखित में से किसमें प्रतिबिंबित होता है? उद्देशिका, मूल अधिकार, राजनीति के निदेशक सिद्धांत की मौलिक कर्तव्य। तो इसके संदर्भ में हमें याद रखना है, संविधान के निर्माताओं का मत उद्देशिका में प्रतिबिंबित होता है, जिसके माध्यम से हम भारत के लोग मिलकर भारत को एक लोक कल्याणकारी राज्य बनाना चाहते हैं और इसके लिए भारत के नागरिकों को स्वतंत्रता, समानता, बंधुता और अन्य विविध प्रकार के अधिकारों आदि को दिया गया है। इस आधार पर हमारा उत्तर हो जाएगा ए। अब हम देख लेते हैं आज के तथ्य यानी Fact of the Day की, जिसमें हम बात करेंगे मध्याह्न भोजन योजना, जो आज के द हिंदू अखबार में प्रमुखता से प्रकाशित हुई है। हाल ही में मिड डे मील यानी मध्याह्न भोजन योजना को लेकर एक नवीन अध्ययन सामने आया है, जिसके माध्यम से इस बात को स्थापित किया गया है कि मध्याह्न भोजन योजना यानी मिड डे मील का लाभ उठाने वाली बच्चियों की लंबाई में सामान्य बच्चों की तुलना में अधिक वृद्धि देखी गई है और इस रूप में मध्याह्न भोजन योजना बच्चों में पोषण आवश्यकताओं को पूरा किए जाने के साथ ही भारत में कुपोषण की समस्याओं का भी निवारण कर सकता है। यदि हम इसके संदर्भ में कुछ फैक्ट्स की बात करें तो मध्याह्न भोजन योजना शिक्षा मंत्रालय के स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग के अंतर्गत आती है, जिसको उन्नीस सौ पंचानवे में प्राथमिक शिक्षा के लिए पोषण सहायता के राष्ट्रीय कार्यक्रम के रूप में शुरू किया गया था और यह दो हज़ार चार में मध्याह्न भोजन योजना के रूप में फिर से शुरू किया गया था। इस योजना के माध्यम से मुख्य रूप से कक्षा एक से कक्षा आठ में पढ़ने वाले छह से चौदह आयु वर्ग के बच्चों को जो स्कूल में दाखिला लेते हैं और उसमें भाग लेते हैं, उन्हें बेहतर पोषण मानकों वाला गर्म पका हुआ भोजन प्रदान किया जाता है। इस योजना के माध्यम से जो बच्चों को भोजन प्रदान किया जाता है उसमें विविध प्रकार के पोषण मानदंडों का भी ध्यान रखा जाता है, जिसके तहत सभी सरकारी और सरकारी सहायता प्राप्त स्कूलों के साथ ही सभी समर्थित मदरसों और मकतबों को भी इसमें शामिल किया गया है। इसमें कैलोरी की मात्रा के संदर्भ में प्राथमिक विद्यालय के बच्चों यानी कक्षा एक से पाँच में 12 ग्राम प्रोटीन के साथ कम से कम 450 कैलोरी प्रदान की जाती है, जबकि कक्षा 6 से 8 के बच्चों को 20 ग्राम प्रोटीन के साथ 700 कैलोरी प्रदान की जाती है। इसके अलावा प्राथमिक कक्षाओं के बच्चों द्वारा सेवन किए जाने वाले भोजन में प्रति भोजन 100 ग्राम खाद्यान्न, 20 ग्राम दाल, 50 ग्राम सब्जियों और 5 ग्राम तेल और वसा को भी निश्चित करने का प्रयास किया जाता है, जो कक्षा 6 से 8 के बच्चों के लिए 150 ग्राम अनाज, 30 ग्राम दाल, 75 ग्राम सब्जी और 7.5 ग्राम तेल और वसा के रूप में देखा जाता है। भारत मिड डे मील के माध्यम से न केवल भूख और कुपोषण को दूर करना चाहता है, साथ ही साथ वह यह भी चाहता है कि स्कूल में बच्चे बने रहें और इसके माध्यम से प्राथमिक शिक्षा के सार्वभौमिकीकरण का भी प्रयास किया जा रहा है। मिड डे मील के तहत दिए जाने वाले भोजन की गुणवत्ता की जांच के संदर्भ में स्कूलों में विद्यमान स्कूल प्रबंधन समिति की महत्वपूर्ण भूमिका होती है, जिसके दो या तीन वयस्क सदस्यों के द्वारा एगमार्क गुणवत्ता वाली वस्तुओं की खरीद की जाती है और भोजन को भी चखा जाता है। जब हम बात करते हैं एगमार्क की, तो वास्तव में यह कृषि उत्पाद ग्रेडिंग और विपणन अधिनियम उन्नीस सौ सैंतीस का शॉर्ट फॉर्म है, जिसके माध्यम से कृषि उत्पादों के लिए गुणवत्ता के मानकों को निर्धारित किया गया है। मध्याह्न भोजन योजना खाद्य सुरक्षा को भी बढ़ावा देती है और साथ ही साथ इसमें यह भी प्रावधान किया गया है कि यदि खाद्यान्न की अनुपलब्धता या अन्य किसी कारण से विद्यालय में किसी विद्यालय दिवस पर मध्याह्न भोजन योजना उपलब्ध नहीं कराया जाता है तो राज्य सरकार आगामी माह की 15 तारीख तक खाद्य सुरक्षा भत्ते को भी भुगतान करेगी। इसके संदर्भ में हमें यह भी ध्यान रखना है कि मध्याह्न भोजन योजना का विनियमन किए जाने के संदर्भ में राज्य संचालित सह निगरानी समिति यानी state steering cum monitoring committee का महत्वपूर्ण स्थान होता है, जो पोषण मानक और भोजन की गुणवत्ता के रखरखाव के लिए एक तंत्र की स्थापना करता है और इसके कार्यान्वयन में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। BYJU'S IAS Hindi के आज के अंक में फिलहाल इतना ही। धन्यवाद।